हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों मदर, जिसे लिखा है Keki N Daruwala ने। तो मदर टाइटल से ही आपको यह समझ में आ गया होगा कि इसमें Keki N Daruwala अपनी माँ के बारे में बात करते हैं, जो कि अब बूढ़ी हो चुकी है। तो वो उसे ऑब्जर्व करते हैं और बताते हैं कि क्या तुम में कमी आ गई, मैं जब बच्चा था तो तुम कैसी थी और अभी कैसी हो गई हो, तुम्हारा शरीर कैसा हो गया है। इसी चीज़ पर Keki N Daruwala बात करेंगे। तो चलिए पहले हम Keki N Daruwala के ही बारे में जान लेते हैं। Keki N Daruwala दोस्तों, वैसे तो जन्म हुआ था इनका पाकिस्तान लाहौर में 1937 में, पर पार्टीशन के बाद ये इंडिया आ गए और अब ये 85 इयर्स के हैं। इन्होंने पद्म श्री भी जीता, साहित्य एकेडमिक अवार्ड्स भी जीते और ये अपने प्रोफेशन में पोइट और राइटर भी हैं दोस्तों। Keki N Daruwala ने कई कहानियाँ लिखी और कई पोएम्स लिखे, जिसमें से आज हम एक पढ़ेंगे जिसका नाम है मदर। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसके पैराग्राफ्स पढ़ेंगे और उसके बाद उसकी हिंदी करेंगे। Your spine goes cracking now across the bow of your body. Your skin represent the past in its creases like mummy wraps. इसमें जो Keki N Daruwala है वो कहते हैं अपनी माँ को कि तुम अब जो है ना, तुम्हारे जो चेहरे हैं वो अब क्रैक होने लगे हैं और तुम जो है वो एक बो की तरह मुड़ गया है तुम्हारा शरीर। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं दोस्तों, बूढ़ा होने के बाद किसी का भी शरीर, जैसे उसकी माँ का शरीर झुक गया है तो ऐसा लगता है मानो वो धनुष है और एक बो की तरह तुम मुड़ चुकी हो। इसके बाद वो ये भी कहते हैं कि तुम्हारा जो स्किन है वो पास्ट को दर्शाता है, यानी तुम्हारे बीते दिनों को दिखाता है। तुम्हारा स्किन में क्रैसेस पड़ गए हैं, ऐसा मानो कि तुम एक मम्मी रैप हो। मम्मी रैप मतलब होता है दोस्तों, जैसे कि हम मम्मीज़ को रखा करते थे और उसमें जो झल्लियाँ पड़ जाती है ना, बूढ़े होने पे जो झुर्रियाँ आ जाती है बहुत ज़्यादा, वैसे तुम्हारा शरीर हो गया है। और अब तुम्हारा जो टाइम है वो ऐसा लगता है कि जैसे बीत गया हो, तुम पास्ट के दिनों में जैसी थी वैसा नहीं हो। Your skin will be wrinkled, यानी कि तुम्हारे शरीर में झुर्रियाँ आ गई है और तुम्हारा शरीर बो की तरह मुड़ गया है। इसके बाद वो आगे की कहा लाइन में कहते हैं दोस्तों, Your eyes don't sputter with same fires as they discharge the arrow of your love.
इन लाइनों में पोइट कहते हैं कि माँ तुम्हारी जो आँखें हैं वो अब स्पटर नहीं करती, यानी कि हरकत नहीं करती तेज़ी से, जैसा कि बीते दिनों में किया करती थी। तुम्हारी आँख में वो आग अब नहीं रहा, जैसे लगता था एरो ऑफ लव चल रहा है तुम जैसे जब मुझे देखती थी, पर अब वो ऐसा नहीं रहा जैसा तुम पहले थी। अब तुम्हारी आँखें ना हरकत कर रही है, बस एक जगह पुतली की तरह बन गई है। और अब तुम मुझे देखकर वो लव एरोज भी नहीं निकाल सकती जैसे कि एक माँ अपने बेटे को देखकर निकालती है। पर तुम जैसे बीते दिनों में थी, तुम वैसी नहीं हो माँ। अब ऐसा लगता है कि तुम्हारी आँखें अब डिस्चार्ज हो गई है। पहले बैटरी चार्ज थी आँखों की, अब वो धीरे धीरे डिस्चार्ज होने लगी है। आगे की लाइन में पोइट कहते हैं, Your memories flutter amongst your son now. You confuse they, the one who wet his bed, with the one whom bit through your breast and made them septic. इन लाइनों में पोएट कहते हैं कि योर मेमोरीज फ्लटर, यानी कि तुम्हारी जो यादें हैं वो लड़खड़ा रही है और तुम वो अपने बेटे में कंफ्यूज हो रही हो कि कौन बिस्तर गीला करता था और कौन तुम्हारे ब्रेस्ट को सेप्टिक बना देता था, यानी दूध पीते वक्त काट देता था और तुम्हें दर्द होता था। तुम नहीं क्लियर कर पा रही हो अब माँ कि कौन था जो बेड को गीला करता था हर वक्त बचपन में और कौन था जो तुम्हारे सेप्टिक कर देता था दूध पीते वक्त। तो जो माँ है पोइट की वो बूढ़ी हो चुकी है और वो कंफ्यूज हो रही है कि कौन था वो बेटा जो बिस्तर को गीला करता था और कौन था जो वहाँ पे दूध पीते वक्त काट देता था। तो अब मदर जो है वो कंफ्यूज होने लगी है, उसे याद नहीं रह रहा है मेमोरीज। ये पोइट कहते हैं कि जिस तरह तुम्हारी उम्र बढ़ रही है, तुम्हारी मेमोरीज जो है वो फ्लटर यानी कि हिल डुल रही है, तुम कंफ्यूज हो रही हो और तुम नहीं बता पाती हो कि कौन था वो बदमाश और कौन था शरीफ। इसके बाद पोइट कहते हैं, When my children ask you, think about your childhood, your smile became remote and enigmatic. यानी कि वो कहते हैं अपनी माँ से कि जब मेरे बच्चे यानी कि मेरे बेटे तुमसे पूछते हैं, यानी वो अपनी दादी से पूछते हैं कि तुम्हारा बचपन कैसा गुजरा था, तो तुम्हारे चेहरे पे एक स्माइल आती है माँ, और तुम ऐसा लगता है कि वो जो स्माइल है वो इनिजिमेटिक है, यानी कि वो एक कृत्रिम टाइप से, एनिमेटेड टाइप से लगती है कि तुम कुछ याद तो करना चाह रही हो और उससे तुम हंसी भी आ रही है, पर तुम मेरे बच्चों को बता नहीं पाती जब भी वो तुम्हें पूछते हैं कि दादी आपकी बचपन की क्या कहानी थी, आप बताओ। तो आप ऐसा लगता है कि आपको वो याद तो आ रहा है पर आप उसे एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो, बस एक स्माइल दे पाते हो क्योंकि तुम्हें वो मेमोरीज थोड़ी-थोड़ी याद आती हैं। इसके बाद वो कहते हैं, Once in six months now you press them to your body to remind us that love was the only written word in scripture of your hand. Poet कहते हैं कि छः महीनों में तुम मुझे, हमें एक बार गले लगाती हो, अपने बॉडी से प्रेस करती हो यानी गले लगाती हो, और तुम उस दिन याद करती हो वो लव जो कि सिर्फ अब एक रिटन वर्ड हो गया, यानी कि सिर्फ लिखा हुआ है। ना ही अब तुम हमें गले लगाती हो और ना ही अब तुम कुछ याद कर पाती हो। छः महीने में एक बार गले लगाती हो और उन वर्डों को याद करती हो उस वक्त के, पर अब वो यादें धुंधली हो गई है तुम्हारे पास और तुम जल्दी उन्हें याद नहीं कर पाती हो और छः महीने का वक्त लगा देती हो हमें गले लगाने में। I think something shriveled within you, mother, the day you broke your bangles and shook the lion dust of my father from your brow. Poet कहते हैं कि शायद उस दिन से तुम श्रिवल्ड हो गई हो जिस दिन से तुमने बैंगल्स को तोड़ा था और वो जो लायन डस्ट था यानी कि जो सिंदूर था मांग में तुम्हारी मेरे पिता के नाम की, उसे तुमने मिटाया था और बैंगल्स तोड़े थे। यानी कि पोएट के जो फादर है वो जब डेथ किए थे तब तुमने वो सब बैंगल्स तोड़े थे और जो मेरे पिता के नाम का सिंदूर तुम्हारी मांग में था उसे तुमने मिटाया था माँ। शायद उसी दिन से तुम जो है वो चुप चुप सी रहने लगी और फिर तुम सब कुछ भूलने लगी। तुम उस वक्त चुपचाप बैठी थी जब तुमने बैंगल्स को तोड़ा और लायन डस्ट यानी कि मेरे पिता के नाम के सिंदूर को भी मिटा दिया। पोइट कहना चाहते हैं कि जब उनके पिता की मृत्यु हुई थी दोस्तों, उसके बाद से उसकी माँ जो थी वो उसी के बाद से वो चुप चुप शौक में आने लगी और अब वो चुप चुप इसलिए रहने लगी। उसके बाद धीरे धीरे वो बूढ़ी होती गई और उन यादों को उसने भुला दिया, क्योंकि जब वो बूढ़ी हो गई तो वो बार बार उस चीज़ को रिपीट नहीं किया करती थी, तो उसका जो हेल्थ था वो बिगड़ने लगा और वो चीज़ों को भूलने लगी। यही पोइट इस पोएम में अपनी माँ को कहना चाहते हैं। आपको मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपने मुझे इतनी देर तक सुना, इसके लिए धन्यवाद। मैं आपसे मिलूँगा नेक्स्ट स्टोरी में और नेक्स्ट पोएम में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, हैव अ नाइस डे।